अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Tarbooz ka Sharbat। ये बहुत ही मज़े का बनता है, आसान तरीके से बताऊंगी। Refreshing watermelon juice, आप इसको बना के गर्मियों में एंजॉय करें। ये जितने का आपने जूस बनाना है, इस Tarbooz को काट लें, छिलका उतार के बीज के साथ ही आपने इस तरह क्यूब्स काट लेने हैं। इसके अंदर ये पुदीने के चंद पत्ते जाएंगे और Lemon juice, काला नमक जाएगा इसके अंदर। ये आप अपनी मर्ज़ी से फिर जितना जूस बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसके अंदर डाल सकते हैं। ये जग में डालना आपने, इसके अंदर पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। Lemon juice मैंने ऐड किया है, पुदीने, पुदीने के मैंने कुछ पत्ते ऐड किए हैं और इसके अंदर काला नमक। इसके अंदर शुगर वगैरह ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर वो Tarbooz मीठा है तो शुगर ना ऐड करें, फिर भी अगर आपने करनी है तो आप कर भी सकते हैं। इसको अच्छी तरह ब्लेंड करना है बीज के साथ ही। ब्लेंड करके आप इसको किसी जग में डालें, वो बीज के छिलके जो छोटे-छोटे होते हैं वो नीचे बैठ जाएंगे, छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छी तरह ब्लेंड करें। अगर आपने बहुत ज़्यादा ठंडा करना है तो आप इसको फ्रीज़र में रख दें Tarbooz को, फिर आप निकाल के इसको ब्लेंड करें। ये बहुत मज़े का इस तरह जूस बनेगा। अगर आपने इसके अंदर आइस क्यूब ऐड करनी है तो वो कर सकते हैं, पानी इसके अंदर ना ऐड करें। अच्छा सा ब्लेंड करके आप इसको निकालें, आप इसको एंजॉय करें। शुगर फिर अगर आपने ऐड करनी है तो आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। ये पुदीना, लेमन और काला नमक इससे बहुत मज़े का बनता है। आप इसको इस तरह गर्मियों में ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।